आप गोल के अंदर तैयार खड़े हैं, तभी अचानक आपके सिर के पीछे तेज खुजली महसूस होती है। हम सभी ने असुविधाजनक खुजली की परेशानी का अनुभव किया है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हमें आखिर खुजली होती क्यों है? औसत व्यक्ति प्रत्येक दिन दर्जनों बार खुजली का अनुभव करता है। वे सब तरह की चीजों से हो सकती हैं, जिनमें एलर्जी प्रतिक्रिया, सूखापन और यहाँ तक कि कुछ रोग से भी। और फिर कुछ रहस्यमयी बातें भी हैं जो बिना किसी कारण के या सिर्फ खुजली के बारे में बात करने से सामने आती हैं। आप अभी अपना सर खुजा रहे हैं, है ना? खैर, आइए सबसे आम स्रोतों में से एक को लें, बग के काटने से। जब कोई मच्छर आपको काटता है तो ये आपके शरीर में एंटीकोएगुलेंट नामक एक यौगिक छोड़ता है जो आपके रक्त को जमने से रोकता है। वो यौगिक जिससे हमें हल्की एलर्जी होती है, हिस्टामीन के स्राव को ट्रिगर करता है, एक रसायन जो हमारी केशिकाओं को सुजा देता है। ये रक्त प्रवाह बढ़ा देता है, जो इस कथित खतरे के प्रति शरीर की प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया तेज करने में मददगार है। ये सूजन की व्याख्या करता है और यही कारण है कि पराग आपकी आँखें सुजा सकता है। हिस्टामीन खुजली में शामिल तंत्रिकाओं को भी सक्रिय करता है। इसी के चलते कीड़े के काटने से खुजली होती है। लेकिन खुजली को अभी तक पूरी तरह से समझा नहीं जा सका है। असल में हम जो कुछ भी जानते हैं वो चूहों में खुजली की क्रियाविधि का अध्ययन करने से आता है। शोधकर्ताओं ने पता लगाया है कि उनकी त्वचा में खुजली के संकेत दर्द से जुड़ी तंत्रिकाओं के एक उपवर्ग के माध्यम से प्रसारित होते हैं। ये समर्पित नसें नेट्रीयूरेटिक पॉलीपेप्टाइड बी नामक एक अणु का उत्पादन करती हैं, जो एक संकेत को ट्रिगर करता है जो रीढ़ की हड्डी से मस्तिष्क तक जाता है, जहाँ यह खुजली की भावना पैदा करता है। जब हम खुजलाते हैं तो त्वचा पर हमारे नाखूनों की क्रिया से निम्न स्तर का दर्द संकेत उत्पन्न होता है, जो खुजली की अनुभूति पर हावी हो जाता है। यह लगभग ध्यान भटकाने जैसा है, जो राहत की अनुभूति पैदा करता है। लेकिन क्या वास्तव में खुजली का कोई विकासवादी उद्देश्य है, या यह केवल हमें परेशान करने के लिए है? प्रमुख सिद्धांत यह है कि हमारी त्वचा स्पर्श के प्रति पूरी तरह जागरूक हो गई है, ताकि हम बाहरी दुनिया के खतरों से निपटने के लिए तैयार हो जाएँ। अब जरा सोचें, हमारी स्वचालित खरोंच प्रतिक्रिया किसी भी हानिकारक चीज को उखाड़ फेंकेगी जो संभावित रूप से हमारी त्वचा पर छिपी हुई है, जैसे हानिकारक डंक, काटने वाला कीट या किसी जहरीले पौधे की टेंड्रिल। यह समझा जा सकता है कि हमें अपने शरीर के अंदर, जैसे हमारी आंतों में, जो इन बाहरी खतरों से सुरक्षित हैं, खुजली क्यों महसूस नहीं होती, हालाँकि यह कितना भयावह होगा। कुछ लोगों में इनके लिए जिम्मेदार मार्गों में गड़बड़ी बेहद खुजली पैदा कर सकती है, जो असल में उनके सेहत को हानि पहुँचा सकती है।
एक चरम उदाहरण एक मनोवैज्ञानिक स्थिति है, जिसे भ्रमात्मक पैरासाइटोसिस कहा जाता है, जहाँ लोगों का मानना है कि उनके शरीर में घुन या पिस्सू उनकी त्वचा के ऊपर और नीचे फैल रहे हैं, जिससे उन्हें लगातार खुजली हो रही है। फैंटम खुजली नामक एक अन्य घटना उन रोगियों में हो सकती है जिनके पैर कटे हैं। इस चोट ने तंत्रिका तंत्र को इतना क्षतिग्रस्त कर दिया कि यह सामान्य तंत्रिका संकेतन को भ्रमित कर देता है और उन अंगों में संवेदना पैदा करता है जो अब मौजूद नहीं है। डॉक्टर अब इन खुजली संबंधी विसंगतियों के इलाज के तरीके ढूंढ रहे हैं। विकलांगों में शेष अंग को दिखाने के लिए दर्पण का उपयोग किया जाता है, जिससे रोगी खरोंचता है। इससे पैदा भ्रम मस्तिष्क को यह सोचने पर लगा देता है कि काल्पनिक खुजली संतुष्ट हो गई है। अजीब बात है, पर यह वास्तव में काम करता है। शोधकर्ता खुजली से जुड़े जीनों की भी खोज कर रहे हैं और चरम मामलों में खुजली के मार्ग को अवरुद्ध करने के लिए उपचार विकसित कर रहे हैं। डांटे ने माना कि यदि आपको खरोंच न होने वाली खुजली है तो यह नर्क जैसी लगती है। जब इटालियन कवि ने नर्क के एक हिस्से के बारे में लिखा जहाँ लोगों को अनंत काल तक खुजली करने के लिए गड्ढों में छोड़ दिए जाने की सजा दी जाती थी। इन वीडियो के साथ सीखते रहें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कुछ नया सीखने का मौका कभी ना चूकें।